नमस्कार आप देख रहे हैं प्रेणस समवाद मैं हूं पल्लवी आज के प्रमुक समाचार उपर एक नजर सेवा इंटरनाशनल ले की यूक्रेन में फसे 30,000 लोगों की सहायता यूक्रेन में फसे लोगों के लिए सेवा इंटरनाशनल लगातार वर्दान साबित हो रहा है सेवा इंटरनाशनल ले अब तक यूक्रेन में फसे 30,000 लोगों की सहायता की है रूस के हमले के बाद से यूक्रेन में फसे लोग समस्याओं का सामना कर रहे हैं सेवा इंटरनाशनल ने भार्तिय अफरीकी युक्रेनियन लोगों के अलावा कई अन्य देशों के नागरिकों की मदद की है सेवा इंटरनाशनल के रिलेशन्शिप मैनेजर विनोध पिल्लई ने बताया कि हमारा उदेश्य उन लोगों की मदद करना है जो लोग संकट में फसे हैं हम उन लोगों को रहने के लिए जगा और खाद्य सामगरी उपलब्ध कराते हैं उन्होंने पताया कि संगठन में लोगों की मदद करने के लिए काफी संक्या में स्वेम सीवक है जो लोगों तक पहुचकर उन्हें मदद पहुचाते हैं कश्मीरी हिंदूओं के नरसंगहार पर बनी फिल्म दे कश्मीर फाइल्स देख दर्शकों के बहे आंसू कश्मीरी हिंदूओं के नरसंगहार पर बनी फिल्म दे कश्मीर फाइल्स की स्पेशल स्क्रीनिंग की गई जिसे देखने के बाद दर्शकों के आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे कश्मीर फाइल्स में 1990 के दर्शक में कश्मीरी हिंदूओं की नरसंगहार की कहानी को दर्शाया गया है फिल्म 11 मार्श को रिलीज हो रही है कोरोना संक्रमन के कारण उत्य प्रदेश के कई बच्चे रूटीन वैक्सिन लगवाने से छूट गए है ऐसे करीब साढ़े आठ लाग बच्चों को अभी तक चिन्नित किया गया है साथ मार्श से मिशन इंद्र धनुष शुरू किया जा रहा है जिसमें विशेश रूप से इन बच्चों को वैक्सिन लगाई जाएगी छूटे हुए बच्चों के साथ साथ नवजाद शिशू से लेकर दो वर्ष की आयू के कुल एक करोड़ दस लाख बच्चों को अभी इस अभ्यान में वैक्सिन लगेंगी एक कर्तव्य संस्थाने सरकारी स्कूल का काया कल्पकर बना दिया एक्सप्रेस फ्रेन एक कर्तव्य संस्थाने सराहने ये पहल करते हुए आग्रा के बलकेश्वर पात में कन्या विद्याले को गोध लेकर उसे एक्सप्रेस फ्रेन बना दिया है विद्याले के क्लास्रूम किसी एक्सप्रेस गाड़ी की सुविधा जनक बोगी जैसे दिख रहे हैं स्कूल में किसी हाइफाई प्राइविट स्कूल की तरह सभी सुविधाय मुहया कराई गई है संस्था का दावा है कि इस तरह का रेनोवेशन आगरा में अब तक किसी प्रात्मिक विद्याले का नहीं हुआ है किनर समाज के लोगों से विद्याले का उद्खाटन कराया कया बलकेश्वर प्रात्मिक कन्या विद्याले की रेनोवेशन के बाद अब विद्यार्थियों की संख्या भी बढ़ने लगी है यह हमारे स्कूल में NGO ने जो डेकोरेशन का काम, पेंटिंग का काम और इस सब कराया है यमुना घाटी में सिंदू घाटी सभ्यता से जोड़ी प्रतिमा मिली दोन पुस्तकाले एवं शोध केंद्र की पहल पर पुरा तत्ववा इतिहास के शोधार्थियों ने उत्तर काशी जिले के देवल गाउं से पाशान निर्मित महिश मुखी चतुर्भुज मानव प्रतिमा खोज निकाली है शोधार्थी इस प्रतिमा को सिंदू घाटी सभ्यता से प्राप आदी शिफ की प्रतिमा से जोड़ कर देख रहे है उनका कहना है कि प्रतिमा सिंदू घाटी सभ्यता और उत्तराखन के पारंपरिक संबंधों को रेखांकित करती है इस दुर्लव प्रतिमा का प्रकाशन रोम सी प्रकाशित प्रतिष्ठी शोध पत्रिका इस्ट एंड वेस्ट के नवीन तम अंक में हुआ है जो इसके पुरा तात्रिक महत्व को दर्शाता है कपड़े में लगा सेंसर बताएगा किस जगा है जवान उत्तर प्रदेश वस्त्र एवं प्रोध्योगी की संस्थान में छात्रों को रोजगार परक्षिक्षा और कोशल की गुर्ष सिखाने के लिए इंडस्ट्री इंस्टिट्यूट मीट और 1997 बैच के पूर्विचात चात्राओं की एलुमिनाई मीट का आयोजन हुआ इसमें विभिन कंपनियों वा विभागों में कारेरत पूर्विचात्रों संग उद्यमी वा विशेशक गे भी उपस्तित रहे इस दोरान DRDO की जॉइन डारेक्टर डॉक्टर केके गुपता ने बताया कि संस्थान में सेंसर फिटेट कपड़े बनाय जा रहे हैं जिससे जवान की लोकेशन ट्रेस की जा सकेगी अब एक नजर आज की सुर्खियों पर पीली भीट में स्वेम सेवकों का दो दिवस ये प्रशिक्षन वर्ग संपन उत्रखन के 175 लोगों की हो चुकी है सकुषल वाकसी रूस यूक्रेन युध के बीच अब भी फसे हैं 124 नाकरिक यूक्रेन से भारताय अलीगर के गौरव शर्मा कहा दुनिया में बढ़ा हिंदुस्तान का कत तिरंगे का विदेशी करते हैं सम्मान सीम योगी का दावा 80 प्रतीशक वोट के साथ यूपी में भाश्पा बना रही सरकार 20 में निपर जाएगा विपक्ष चंदौली के जफरपुर गाउं में केंद्रिय काबिनेट मंत्री डॉक्टर महेंद्रनाथ पांडे वभाश्पा प्रत्याशी रामेश जैस्वाल के काफिले पर हमला तूटा कार का शीचा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा सरकारी योजनाव के लाभार्टी सियासत का हिस्सा नहीं विदिकास योड़ा आज के समाचारों में इतना ही फिर ले कराएंगे कुछ नए समाचार तब तक के लिए नमस्कार